राधे राधे सभी को। सो फ्रेंड, आज हम देखने वाले हैं आईबी का ACIO Grade second executive का रीजनिंग का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। और ये क्वेश्चन जो है 12 फरवरी 2021 के एग्जाम से लिए हैं और ये शिफ्ट सेकंड रहने वाली है। अगर आपने इससे पहले वाली शिफ्ट के पेपर नहीं देखे हैं तो उसका मैं आई बटन पर लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ से क्लिक करके इससे पहले वाले रीजनिंग के क्वेश्चन देख सकते हैं और एक आइडिया मिल जाएगा किस टाइप के क्वेश्चन जो है आईबी के अंदर पूछे जाते हैं रीजनिंग के। सो, चलते हैं क्वेश्चन की तरफ फ्रेंड। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहे हम जो भी अपडेट डालते हैं। सो फ्रेंड, क्वेश्चन में फर्स्ट है और ये क्वेश्चन जो है डायरेक्शन से आया हुआ है, पहले आप खुद अटैम्प्ट कर लेना, अगर ना हो तो मेरा सोल्यूशन देख लेना आप। एक नृत्य मंडली के पांच नृत्यक नृत्यकी डांसर उत्तर की ओर मुंह किए हुए मंच पर खड़े हैं। ठीक है, उत्तर की ओर मुंह किए हुए मंच पर खड़े हैं। रोहित जो है विकास के दाएं ओर तीस मीटर की दूरी पर खड़ा है। तो रोहित जो है विकास का दायां इधर होगा, यहाँ पे कौन है, रोहित है तीस मीटर की दूरी पर। ठीक है, आगे पढ़ लो। सौम्या विकास के उत्तर में तीस मीटर की दूरी पर है। तो सौम्या क्या है, विकास के उत्तर में तीस मीटर की दूरी पे। ठीक है, कितने मीटर की दूरी पे, तीस मीटर की दूरी पे। ठीक है, आगे पढ़ लो। कैजन सौम्या के बाएं और दस मीटर की दूरी पे खड़ी है। ठीक है, तो जो कैजन है वो सौम्या के बाएं और कितनी दूरी पे, दस मीटर की दूरी पे खड़ी है। यहाँ पे आ जाएगी कैजन। ठीक है, आगे क्या बोल रहा है, संजय जो है कैजन के दक्षिण में और विकास के बाएं और खड़ा है। ठीक है, संजय कहाँ पे जाएगा, कैजन के दक्षिण में, विकास के बाएं, यहाँ पे कौन है, संजय है। ठीक है, ये हो गया कंप्लीट डायग्राम। आगे क्या बोल रहा है क्वेश्चन, तो बताएं कि कैजन रोहित के किस दिशा में खड़ा है। तो अगर आप रोहित को देखोगे और कैजन को देखोगे तो मिलेगा आपको दक्षिण उत्तर दक्षिण में, ये देखो, ठीक है ना, यहाँ पे है ना, तो ये क्या है, उत्तर दक्षिण आएगा। और उनके बीच की लघुत्तम दूरी क्या है, तो उनके बीच की लघुत्तम दूरी आपको बताना है। बाकी डायग्राम ऐसे बनेगा और इन्होंने आंसर बता दिया है पचास मीटर है, बाकी आप खुद निकाल लेना कि पचास मीटर कैसे आया है। बाकी उत्तर पश्चिम में रोहित के कैजन खड़ी है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो है, इजी क्वेश्चन है, देखो कैसे करना है। यहाँ पे आपको संबंध बताना है, जिस प्रकार से इनके बीच में संबंध है, तो ऑप्शन में से किसके बीच में होगा। तो देखो सॉल्व कैसे करना है, मैं आपको बता देता हूँ। एच का संबंध है किसके साथ, ई के साथ, ई का संबंध है बी के साथ। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो माइनस तीन लेटर करेंगे तो हम ई पे पहुँच जाएंगे, उसी प्रकार ई में से माइनस तीन लेटर करेंगे तो बी पे पहुँच जाएंगे। अब इसी को आप चेक कर लो, के का संबंध है एच के साथ और एच का संबंध है ई के साथ। तो यहाँ पे भी क्या करोगे, माइनस तीन करोगे तो एच पे पहुँच जाओगे और एच में तीन लेटर माइनस करोगे तो ई पे पहुँच जाओगे। और ये संबंध जहाँ पे बन रहा हो माइनस तीन लेटर वाला, इन ऑप्शन में से चेक कर लो, वो आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है और ये क्वेश्चन जो है ब्लड रिलेशन से आया हुआ है, बहुत ईजी क्वेश्चन, आराम से हो जाएगा। इन्होंने यहाँ पे बता दिया आपको, प्लस का मतलब है पत्नी, माइनस का मतलब है पिता, मल्टीप्लाई का मतलब है बेटी और डिवाइड का मतलब है बेटा। आपको यहाँ पे लगाना है और आंसर करना है आपको। देखो कैसे होगा। जी के बाद दे रखा है डिवाइड और फिर एन, यानी कि जी जो है बेटा है, क्योंकि डिवाइड पे मैं बेटा बता रखा है, तो जी बेटा है किसका, एन का। ठीक है, एन के बाद दे रखा है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई पे बेटी है और डी, तो एन बेटी है किसकी, डी की, तो ये सर्कल में चली जाएगी और ऊपर कौन आने वाला है, डी। ठीक है, फिर प्लस का निशान दे रखा, प्लस पे क्या दे रखा है हमें, पत्नी, तो डी पत्नी है किसकी, एम की, तो इन दोनों का रिलेशन हो जाएगा, ये चली जाएगी सर्कल में और एम आ जाएगा बॉक्स में, क्योंकि ये पति है, ये आदमी है, इसलिए चला जाएगा बॉक्स में। फिर दे रखा माइनस का निशान और माइनस पे क्या है, पिता, एम पिता है किसका, एस का। ठीक है, अब ये पता नहीं एस लड़का या लड़की छोड़ देंगे। क्या बोला है हमें, एन का संबंध एस से किस प्रकार है, तो आप देखोगे एन क्या है, एक लड़की है और एन इनकी बेटी है, डी की है ना, डी की और एम की, और ये भी इनकी क्या है, बेटी या बेटा जो भी हो सकता है। तो इस प्रकार से एन क्या लगने वाली है, बहन लगने वाली है एस की, तो आप राइट आंसर दे सकते हो। तो ईजी होता है, आपको बस डायग्राम ड्रॉ करना है, नहीं तो पढ़ना ध्यानपूर्वक से हो जाएगा ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है और ये क्वेश्चन जो है वेन डायग्राम से आया हुआ है। यहाँ पे आपको कथन पढ़ते हुए अपना वेन डायग्राम बनाना है और निष्कर्ष पढ़ते हुए आंसर करना है। देखो कैसे करना है क्वेश्चन, क्या बोल रहा है, कुछ क्रिकेटर खिलाड़ी हैं। ठीक है, कुछ क्रिकेटर क्या हैं, क्रिकेटर को सी से लिख लेते हैं, खिलाड़ी हैं, खिलाड़ी को हम कैसे लिख लेते हैं। ठीक है, सभी खिलाड़ी स्पोर्टमैन हैं, सभी खिलाड़ी स्पोर्टमैन हैं, ऐसे हम लिख लेते हैं इनके लिए। और कुछ खिलाड़ी क्रिकेटर नहीं है, ये हमें पहले वाले में बोला गया था, उसको घुमा के लिख दिया गया है। ठीक है, आगे पढ़ लो, निष्कर्ष में क्या बोल रहा है, कुछ खिलाड़ी क्रिकेटर हैं, हाँ क्योंकि कुछ क्रिकेटर खिलाड़ी हैं तो कुछ खिलाड़ी क्रिकेटर भी होंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो ये पार्ट। ठीक है, तो यानी कि पहले वाला अनुसरण करेगा। दूसरा पढ़ लो, सभी क्रिकेटर खिलाड़ी हैं, ऐसा कुछ है ही नहीं कथन में, तो सेकंड वाला अनुसरण नहीं करेगा। थर्ड पढ़ लो, सभी खिलाड़ी क्रिकेटर हैं, वही बात घुमा के लिख दी गई है, ये भी अनुसरण नहीं करेगा क्योंकि है ही नहीं, कुछ बोला ही नहीं है कथन के अंदर हमें। कोई भी खिलाड़ी क्रिकेटर नहीं है, भाई कुछ खिलाड़ी क्रिकेटर हैं, तो यानी कि फोर्थ वाला भी अनुसरण नहीं करेगा। हमारा आंसर क्या होगा, एक होगा सिर्फ, और यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ईजी होते हैं, आराम से पढ़ोगे हो जाएगा ये क्वेश्चन। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में पाँच है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, आप पहले खुद से ट्राई करना, अगर ना हो तो ही मेरा सोल्यूशन देखना आप। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक श्रृंखला दे दी गई है और उसमें एक गलत संख्या दी गई है, वही ज्ञात करनी है। देखो कैसे होगा अगला क्वेश्चन। यहाँ पे हमें संख्या दे रखी है बारह सौ पचास, पाँच सौ, दो सौ, अस्सी, तीस। इन्होंने क्या करा है यहाँ पे, इन्होंने एक कॉमन नंबर लिया है और वो है 2.5। 2.5 को हर एक के अंदर मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जिससे इन्हें अगली संख्या प्राप्त हो रही है। इस प्रकार से चल रहे हैं पर ये मतलब कि पीछे से चलते हुए आ रहे हैं, यानी कि तीस से चलते हुए आ रहे हैं और इधर इनको संख्या बढ़ती हुई मिल रही है। तो अगर मैं तीस के अंदर 2.5 का मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना मिलेगा, वो मिलेगा मुझे 75। तो इसलिए इसमें जो राइट आंसर क्या है वो 30 है, जबकि यहाँ पे क्या होना चाहिए था, 32 होता ना। अगर ये 32 होता और इसमें मैं 2.5 का मल्टीप्लाई करता तो मुझे 80 मिलता, तो फिर इस हिसाब से सीक्वेंस पूरा फॉलो होता। और यहाँ पे जो गलत नंबर है वो क्या है, 30 है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, सेकंड। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 6 है और इस प्रकार के क्वेश्चन जो है आपको आईबी में देखने को मिल सकते हैं, तो इसलिए आपको ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके रखनी है। ये आपके समझ पे डिपेंड करेगा आप किस तरीके से क्वेश्चन को पढ़ रहे हो और फिर इसको अटैम्प्ट कर रहे हो। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस करनी है, पढ़ लेना ध्यानपूर्वक, फिर इसका आंसर करना है आपको। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है और ये भी वेन डायग्राम से क्वेश्चन आया हुआ है, आप खुद से अटैम्प्ट कर लेना। वेन डायग्राम से आपको दो क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं आईबी के अंदर। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट्थ है और यहाँ पे आपको अक्षर श्रृंखला पूरी करनी है। क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा अक्षरों का समूह आएगा बताना है। देखो कैसे करना है क्वेश्चन, ईजी है बहुत। के एल एम एन, इसका संबंध है किसके साथ, जी आई के एम के साथ। देखो क्या कर रखा है इन्होंने, के में से अगर मैं चार लेटर माइनस करूं तो जी मिलेगा, एल में से अगर मैं तीन लेटर माइनस करूं तो आई मिलेगा, एम में से दो लेटर माइनस करूं के मिलेगा और एन में से एक लेटर माइनस करूं तो मुझे एम मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो श्रृंखला पूरी की गई है वो माइनस में चल रही है, यानी कि चार तीन दो एक माइनस में करते जाओगे तो आपको अपना का लेटर मिलता जाएगा। बस आपको पी क्यू आर एस में लगाना है और आपको अपना आंसर मिल जाएगा। तो ईजी है, ज़्यादा टफ नहीं है क्वेश्चन। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, दर्पण से क्वेश्चन आया हुआ है, यहाँ पे दर्पण रखा हुआ है, यहाँ पे किस तरह की इमेज बनेगी ये बताना है, बहुत ईजी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेंथ है और यहाँ पे आपको श्रृंखला पूरी करनी है। क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा अंक आएगा आपको बताना है। देखो कैसे करना है क्वेश्चन। यहाँ पे हमें नंबर दे रखा है पाँच सौ सड़सठ, पाँच सौ अंठानवे, छः सौ पैंतीस, क्वेश्चन मार्क, सात सौ उन्नीस, सात सौ छियासठ। तो अगर हम इनके गैप देखें, इनके बीच में गैप कितना है, पाँच सौ सड़सठ से पाँच सौ अट्ठानवे के बीच में गैप हमें मिल रहा है इकतीस का। उसी प्रकार पाँच सौ अट्ठानवे से छः सौ पैंतीस के बीच में गैप कितना आएगा, सैंतीस का।
फिर इसके हमें पता नहीं है और यहाँ पे हमें पता नहीं है, पर हमें यहाँ पता है यहाँ कितना गैप आ रहा है। अगर हम देखें 719 से सात सौ छियासठ के बीच में सैंतालीस का। तो अब एक चीज़ नोटिस करोगे यहाँ पे कि जो गैप आ रहा है वो प्राइम नंबर का आ रहा है, जो कभी किसी से डिवाइड ना हो, कुछ इस प्रकार का नंबर दिखेगा इकतीस सैंतीस, यानी कि अगला जो गैप होना चाहिए वो कौन सा नंबर का होना चाहिए, इकतालीस का, जो एक प्राइम नंबर है। तो अगर मैं 635 में इकतालीस ऐड कर दूँ तो कितना होगा, वो होगा छः सौ छिहत्तर। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो छः सौ छिहत्तर। उसी प्रकार से छः सौ छिहत्तर और सात सौ उन्नीस के बीच में गैप देखोगे तो कितना मिलेगा, तैंतालीस का। तो प्राइम नंबर है जो अभाज्य संख्या है, किसी डिवाइड ना होती हो, उस प्रकार की संख्या का गैप है। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन होगा। ठीक है, तो ये देख सकते हो किस टाइप का क्वेश्चन बनाते हैं आईबी वाले। तो आपको अपनी प्रिपरेशन थोड़ी सी इसी डायरेक्शन में करनी पड़ेगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है और इस क्वेश्चन में भी आपको लुप्त संख्या ही निकालनी है। क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सी संख्या है ये बताना है। इजी क्वेश्चन है, सेम पहले वाले की तरह ही है। ग्यारह सत्रह तेईस क्वेश्चन मार्क पैंतीस। अगर हम डिफरेंस चेक करें तो ग्यारह सत्रह के बीच में छः का है, सत्रह से तेईस के बीच में छः का है, यहाँ पता नहीं, यहाँ पता नहीं, यानी कि कॉमन नंबर लिया जा रहा है छः, तो छः छः हम ऐड कर देंगे तो हमें पता चल सकता है कि आंसर क्या होगा। तो यहाँ उनतीस आ जाएगा, आप देख सकते हो उनतीस का राइट आंसर होगा, यानी कि छः नंबर की श्रृंखला का यहाँ पे जो गैप दिखाई दे रहा है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह है और ये टफ क्वेश्चन है, ये दर्पण से क्वेश्चन आया हुआ है, पर जो अंदर लेटर दे रखी है वो काफ़ी टफ है, तो ऐसे क्वेश्चनों को आपको बहुत ज़्यादा फोकस से करना पड़ेगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह है और ये क्वेश्चन भी उसी प्रकार का है जैसे हमने पीछे किया था। ब्रैकेट में आपको अक्षरों की श्रृंखला दे दी गई है, जिस प्रकार का संबंध इनके बीच में होगा उसी प्रकार का संबंध इन चार ऑप्शन में से किसी में एक में होगा। देखो कैसे करना है अगला क्वेश्चन। यहाँ पे हमें मिला है एल एन क्यू। अगर आप इनमें डिफरेंस देखोगे तो अगर एल में मैं दो ऐड कर दूँ तो एन मिल जाएगा और एन में अगर मैं तीन ऐड कर दूँ तो मुझे क्यू मिल जाएगा। उसी प्रकार अगर मैं क्यू में से एक लेटर माइनस कर दूँ तो मुझे मिलेगा पी। और फिर यहाँ पे जो श्रृंखला पूरी की जा रही है वो है पी में अगर मैं दो लेटर माइनस प्लस करता हूँ तो आर, और आर में अगर मैं तीन लेटर प्लस करता हूँ तो यू। ठीक है, फिर यहाँ पे क्या करना है, माइनस वन लेटर करना है तो मुझे मिलेगा टी। फिर टी में अगर मैं दो लेटर प्लस करता हूँ तो मुझे मिलेगा वी, और फिर वी में तीन लेटर प्लस करता हूँ तो मिलेगा वाई। ठीक है, तो ये श्रृंखला पूरी की गई है, बस यही आपको चेक करना है कहाँ पे है, आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ईजी है, बस आपको ध्यानपूर्वक करना पड़ेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह है और ये क्वेश्चन जो है सिटिंग अरेंजमेंट से आया हुआ है। देखो कैसे करना है। छह दोस्त हैं, एक वृत्त के चारों ओर केंद्र की ओर मुख किए हुए बैठे हैं। ठीक है, हम एक वृत्त बना लेते हैं पहले।
ये वृत्त है और छह दोस्त जो हैं वृत्त की केंद्र की ओर मुख हुए बैठे हैं। बी ए के दाएँ दूसरे स्थान पर बैठा है, ठीक है। जो बी है वो ए के दाएँ दूसरे स्थान पर बैठा है। अगर मैं ए को यहाँ बिठा दूँ तो ए का दाएँ इधर होगा, तो ए का बी कहाँ बैठने वाला है, ए के दाएँ दूसरे स्थान पर, तो यानी कि बी की पोजीशन यहाँ पे आएगी। आगे पढ़ लो, डी जो है ई के बाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा है, तो ई कहाँ बैठा है, डी के बाएँ दूसरे स्थान पर, पर यहाँ से पता नहीं अब कहाँ बैठ सकता है, डी यहाँ पे बैठ सकता है, यहाँ पे बैठ सकता है, कहीं भी बैठ सकता है। तो आगे पढ़ लेंगे हम। डी जो है ए का निकटतम पड़ोसी नहीं है, ठीक है। अब जो डी है ना वो ए का निकटतम पड़ोसी नहीं है, यानी कि डी यहाँ नहीं बैठेगा, डी यहाँ नहीं बैठेगा। और फिर पोजीशन क्या बैठी है, यहाँ और यहाँ। अगर मैं डी को यहाँ बिठाऊंगा तो ई नहीं बैठ पाएगा, तो इसलिए डी की जो पोजीशन निकल के आएगी वो क्या होगी, देखो डी की पोजीशन होने वाली है कुछ इस प्रकार से। डी यहाँ बैठेगा, डी का बाएँ कहाँ होगा, बी का बायां इधर होगा, और यहाँ कौन बैठने वाला, दूसरे स्थान पे ई। तो ई की पोजीशन क्या होगी, ई की पोजीशन यहाँ पे आएगी ये, ठीक है। अब बचे दो, और दो के बारे में कुछ बोला नहीं गया है, तो वो यहाँ पे ही बैठ सकते हैं और वो यहाँ पे ही बैठ सकते हैं, सी और एफ, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बी के निकटतम दाएँ कौन बैठा है, तो आप देखोगे अगर बी के निकटतम दाएँ जो है डी बैठा हुआ है, इसका आंसर डी ही है, ठीक है। इजी क्वेश्चन है सिटिंग अरेंजमेंट का, और एक क्वेश्चन देखने की संभावना बन सकती है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो प्रैक्टिस करके चलना है आपको। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और ये आपको शब्दकोश के अनुसार इसको व्यवस्थित करना है, जैसे अल्फ़ाबेट होते हैं इंग्लिश वाले उनके अकॉर्डिंग व्यवस्थित करना है, बहुत ईजी है, आप खुद से कर सकते हैं क्वेश्चन। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सोलह है और इस क्वेश्चन में आपको उस आरेख का चयन करना है जो सही संबंध बता रहा हूँ किसमें, लेखक माँ महिला में। देखो कैसा आरेख बनेगा, माँ हमेशा क्या होगी, महिला होगी, ये तो बात सच है, तो यानी कि सारी माँ जो चली जाएंगी महिला में। और एक लेखक, अगर हम बात करें एक लेखक माँ भी हो सकती है महिला भी हो सकती है, तो इस प्रकार का डायग्राम बनेगा, आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह है और यहाँ पे आपको पैटर्न पूरा करना है कि यहाँ पे कौन सा पैटर्न आएगा। ईजी है ये तो आप खुद ही कर लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर अठारह है और ये तीसरा क्वेश्चन है कथन निष्कर्ष से, तो इसलिए आपको कथन निष्कर्ष के क्वेश्चन की ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि वहाँ से दो या तीन क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, इस सेट के अंदर तीन तो हैं ही, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिस करके रखनी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ये आप खुद से चेक कर लेना एक बारी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है और इस क्वेश्चन में आपको संबंध ज्ञात करना है, जिस प्रकार से इन तीनों शब्दों में संबंध है, तो ऑप्शन में वो देखना है ऑप्शन कौन सा सही होगा जिनमें संबंध आ रहा हो। तो आप देखोगे हाथ, उंगली, अंगूठी, हाथ में उंगलियां होती हैं और उंगलियों में हम अंगूठी पहनते हैं। तो उसी प्रकार आप देखोगे चेहरा, नाक, नाक पिन, तो चेहरे पे नाक होती है और नाक पे हम पिन पहनते हैं, तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या है, सेकंड है। ईजी है, आप कर सकते हैं इसको। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बीस है और यहाँ पे आपको पैटर्न पूरा करना है। क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा पैटर्न आएगा वो देख के भरना है। तो ये टोटल बीस क्वेश्चन मैंने देख लिए हैं शिफ्ट सेकंड में, और यहाँ से आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि किस टाइप का जो है पेपर आईबी के अंदर बनाया जाता है रीजनिंग का, और किस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है रीजनिंग के क्वेश्चन की, ताकि आप बीस में से सत्रह, अठारह, उन्नीस के आसपास नंबर लेके आ जाएँ रीजनिंग में। ठीक है, इससे पहले वाली वीडियो भी देख लेना, मैंने वो भी बना के डाल दी है, वो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की थी। तो आप लगाओगे उतना ज़्यादा आपको आइडिया मिल जाएगा, रिवीजन हो जाएगी, ताकि आप उसी डायरेक्शन प्रैक्टिस कर सकें। सो और भी वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बैक क्लिक कर लेना, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टाइम पहुंच रहे हैं। हम जीएस की भी डाल रहे हैं और करंट अफेयर्स भी डाल रहे हैं और भी वीडियो डालते जा रहे हैं, ताकि आपकी हेल्प हो सके किस तरीके से आईबी का पेपर आपको निकालना है। ठीक है, तो मिलेंगे नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।